नमस्कार, मैं पूजा वशिष्ठ आप सभी का स्वागत करती हूँ। उन्नीस साल पहले सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में Salman Khan Jodhpur में सूरज बड़जात्या की फिल्म हम साथ साथ हैं की शूटिंग कर रहे थे। इसी दौरान वो फिल्म में सहयोगी कलाकारों Saif Ali Khan, Sonali Bendre, Tabu और नीलम के साथ शिकार के लिए गए। आरोप है कि उन्होंने वहां संरक्षित काले हिरण का शिकार किया। शिकार की तारीख सत्ताईस सितंबर, अट्ठाईस सितंबर, एक अक्टूबर और दो अक्टूबर बताई गई है। साथ ही कलाकारों पर सलमान को शिकार के लिए उकसाने का आरोप लगा। अब इस पर पाँच अप्रैल को यानी कि आज फैसला आने वाला है। बिश्नोई समाज के लोगों ने इस मामले में पुलिस में शिकायत की। इसके बाद वन्य विभाग और पुलिस दोनों सक्रिय हुए। तब तीन मामले सलमान और उनके साथियों के खिलाफ दर्ज किए गए। सलमान के अलावा Saif Ali Khan, नीलम, Tabu और Sonali Bendre भी आरोपी हैं। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को इस मामले में पहली बार Salman Khan की गिरफ्तारी हुई। एक दिन बाद यानी कि तेरह अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को जोधपुर के वन विभाग के दफ्तर में जांच अधिकारियों ने Salman Khan और गवाहों के बयान दर्ज किए। बयान दर्ज करने का ये पूरा सिलसिला कैमरे में कैद हुआ। पाँच दिन जेल में रहने के बाद सत्रह अक्टूबर को सलमान जमानत पर जोधपुर जेल से रिहा हुए। गिरफ्तारी के दौरान सलमान के कमरे से पुलिस ने पिस्टल और राइफल बरामद की। इन हथियारों की लाइसेंस अवधि खत्म हो चुकी थी, लिहाजा सलमान पर आर्म्स एक्ट के तहत चौथा केस भी दर्ज हुआ। घोड़ा फार्म हाउस शिकार मामले में सलमान को दस से पंद्रह अप्रैल दो हज़ार छह तक छह दिन सेंट्रल जेल में रहना पड़ा। सेशन कोर्ट ने सजा की पुष्टि की, तब सलमान को छब्बीस से इकतीस अगस्त दो हज़ार सात तक जेल में रहना पड़ा था। शिकार मामले में Salman Khan पर चार केस दर्ज हुए हैं। पहला और दूसरा मथानी और भवाद में दो चिंकारा के शिकार के लिए दो अलग अलग मामले हैं। तीसरा मामला कांकड़ी में काले हिरण के शिकार का है और चौथा मामला लाइसेंस खत्म होने के बाद भी बत्तीस और बाईस बोर की राइफल रखने का। चौथा मामला आर्म्स एक्ट के तहत दर्ज किया गया है। कांकड़ी गांव केस, इस मामले में पाँच अप्रैल को कोर्ट फैसला सुनाने वाली है। घोड़ा फार्म हाउस केस पर दस अप्रैल दो हज़ार छह को सी जी एम कोर्ट ने पाँच साल की सजा सुनाई थी। सलमान हाईकोर्ट गए। पच्चीस जुलाई दो हज़ार सोलह को उन्हें बरी कर दिया गया। राज्य सरकार ने इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील की। भवाद गांव केस, सी जी एम कोर्ट ने सत्रह फरवरी दो हज़ार छह को सलमान को दोषी करार दिया और एक साल की सजा सुनाई। हाईकोर्ट ने इस मामले में भी सलमान को बरी कर दिया और राज्य सरकार ने फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील की। आर्म्स केस, अठारह जनवरी दो हज़ार सत्रह को कोर्ट ने सलमान को बरी कर दिया था। राज्य सरकार ने इस फैसले के खिलाफ हाईकोर्ट में अपील की थी। गवाहों ने बताया है कि जोधपुर से सटे कांकड़ी गांव की सीमा पर एक अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे की रात सलमान ने दो काले हिरणों का शिकार किया। उनका कहना था कि Saif Ali Khan, नीलम, Sonali Bendre और Tabu भी सलमान के साथ वाहन में सवार थे।
इन लोगों ने सलमान को शिकार के लिए उकसाया। गोली की आवाज सुन ग्रामीण वहां इकट्ठे हो गए। ग्रामीणों के आने पर Salman Khan वहां से गाड़ी लेकर चले गए और दोनों मृत हिरण वहीं पड़े रहे। पाँच अप्रैल को कांकड़ी गांव में हिरण शिकार मामले में फैसला आना है। पिछले हफ्ते सी जी एम कोर्ट यानी कि जोधपुर ग्रामीण में मजिस्ट्रेट देव कुमार खत्री ने इस मामले पर फैसला सुरक्षित रख लिया था और साथ ही सभी आरोपियों को मौजूद रहने को कहा था। वाइल्ड लाइफ एक्ट की धारा एक सौ उनचास के तहत काले हिरण का शिकार करने पर सात साल के अधिकतम कारावास की सजा का प्रावधान है। कुछ साल पहले तक ये सजा छह साल की थी। वो अदालत इस मामले में कम सजा भी सुना सकती है। सलमान का प्रकरण बीस वर्ष पुराना है। ऐसे में अधिकतम छह वर्ष का कारावास की सजा प्रावधान ही लागू होगा। सह आरोपियों पर भी ये कानून लागू होगा। फिलहाल वीडियो में इतना ही और खबरों को देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल।